हम अपना पार्ट कर रहे थे हूद हूद उसके हमने कल प्रश्ण उतर किये थे आज आपकी पुस्तक की प्रिष्ट संक्या 112 के उपर यानि की पेज नंबर 112 के उपर कुछ रिक्तिस्तान देवे हैं वो करेंगे तो आप अपने प्रिष्ट संक्या 112 निकाले रंगा रंग हुद हुद का सारा शरीर रंग पिरंगा और चटकीला होता है हमने चप्टर में देखी हैं चड़िया और येल में भी हमने ये चड़िया देखी है कि ये बहुत ही सुन्दर चिडिया होती है, चटकिले रंगों वाली होती है, हुद हुद का रंग, चटकिला बताया जाता है रंग कैसे हैं, यह बताने के लिए कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है जैसे फिका रंग, चटकिले रंग आदी, फिका रंग जैसे वाइट चिडिया होती है, आप देखते हो नुर्वल चिडिया जिसका रंग होती है, तब वो फिके फिके रंग के होती है, चटकिला रंग जिसका डार्क, ब्राउन, ब्लेक, रेड के अंदर उसकी चोंच होती है अपमुच रैड होती है, वो वाली चट के लिए रंके होती है तो इस तरह से रंगों को बताने के लिए इन शब्दों का प्रियोग कह राता है बताओ कि ऐसे किन किन चीजों के रंग होते हैं फिक्के और चट के लिए देखिए, रंग का नाम आपको भरना है इस रंग की चीजों के नाम भी भरने है जैसे गहरा, गहरा रंग किसका होता है पतियां गहरे रंग की होती है कववा गहरा रंग का होता है भालू गहरा रंग का होता है पतिया गहरी हरी होती है ना, ग्रीन कलर की कववा और भालू काले कलर के होते हैं तो इनका गहरा रन होता है, फीका कलर, आस्मान, आस्मान फीके कलर का होता है, मिटी फीके कलर की होती है, खरगोश और हाती, इनके कलर कैसे होते हैं, फीके होते हैं, भड़कीला, भड़कीला कलर जो आँखों हमें जब देखते हैं, तो आँखों में चुपता है उस कलर, जो इसे प्लाश का फूल जो होता है वो लाल कलर का होता है प्लाश की फूल ऐसे होते हैं ऐसे लगता है जैसे जंगल में आग लग गई हो इस तरह से बढ़ कीले कलर दूप में वो और भी ज्यादा जंगल में आग लगी होई से लगती है तोता मोर यह सब बढ़ कीले कलर की होते तोता रंग, हम तोते रंग का इस्तेमाल कम ही करतें, जो तोते का कलर होता है, उसके कपड़े हम कम पैंते क्योंकि ये थोड़ा सा बढ़किले कलर का, मोर वैसे सुदर होता है, लेकिन मोर में बहुत सारे कलर होते हैं, तो इनको कहा गया है बढ़किला, सुनहरा, सुनहरा रं कंगन सुनहरे कलर के हो सकते हैं कपड़े भी कई लोग सुनहरे कलर के जिसे शेरवानी और लहंगा इस तरह के सुनहरे कलर के हो सकते हैं नेक्स्ट आपका क्यूशन है यूनी ने आस्मानी रंग की कमीज पहनी है आस्मानी रंग का नाम कैसे बना होगा सोचो संकेत फल सबजी पत्तो आदि के नाम पर आस्मानी रंग का नाम कैसे बना होगा आस्मान को देखके आस्मान कैसे कलर का है वैसा ही रंग हमें जब दिखाई दिया तो हमने कहा आस्मानी कलर आस्मानी रंग इसी तरह फल, सब्जी, पते आदी नाम इनके संके दिये हैं तो इन पे किस तरह से नाम बन सकते हैं जैसे बैंगनी, बादामी, चंपई चंपा का फूल होता है, बैंगन होता है सब्जी और बादाम होता है खाने का एक ड्राइफ रूट तो इनके नामों पे रंगों के नाम हम बनाते हैं सुनहरा, महंदी, सिंदूरी इस तरह के नाम भी होते हैं नारंगी, नारंगी क्या है एक तरह का फल है जामूनी भी फल है तो जामूनी, तामबई, तामबे का कलर कैसा होता है तांबे का कलर जैसा कोई कलर होता है तो उसको कहेंगे तांबाई ये एक तरह का धातू है तांबा और कत्था होता है जो पान में लगाते हैं तो कत्था ही कलर नीला गेवा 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 गेहु का जो कलर होता है उस तरह का गेवा गेरुआ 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 यानि रेड एक रेडिश होता है गेरू होती है जिससे पोतके और उससे कुछ कोलाज बनाने के काम में आती है गेरू तो उसे का गया है नेक्स आपका प्रश्न है शब्द एक अर्थ अनेक यह मैंने आपको बार बार बे करवा दिया है तो ये वाला आप खुद करने की कोशिश करिएगा देखे शाह की भेट हुधूद के मुख्या से हुई मुझे मेरी बहन ने एक सुन्दर भेट दी उपर वाले शब्द, उपर वाले वाक्य में भेट का मतलब मुलाकात से है सबसे पहला जो शाह की भेट किसे हुई वुदूद से यानि भेट का मतलब क्या हुआ मुलाकात और मुझे मेरी बहन ने एक सुन्दर भेट दी इसका मतलब क्या हुआ उपहार तो दोनों में शब्द एक ही है लेकिन अर्थ अलग-अलग निकल रहा है वाक्य के अनुसार उसी तरह तुम भी कोई ऐसे चार शब्द सोचो जिनके दो मतलब निकलते हैं उनका वाक्य भी बनाओ वाक्य में प्रयोग करके रिक्तिस्तान में आपको फिल करना है मैंने यहाँ पे शब्द लिये हैं यह शब्द आपको लेने की कोई आवशक्ता नहीं है आप अपने इस आप से दूसरे ऐसे शब्द ले सकते हैं जिनके दो अर्थ निकलते हैं और वाक्य में प्रयोग करना है जैसे पहला शब्द लिये हैं पर हुद हुद के पर सुन्दर है यानि पंक यहाँ पर निकल रहा है पंक आज का काम कल पर मत छोड़ो कल पर ठीक है तो यहाँ पर का जो अर्थ है वो अलग अलग निकल रहा है कलम हम सब कलम से लिखते हैं कलम यानि पैन राजा ने चोर का सर कलम कर दिया यानि यह की काट दिया सर धड से अलग कर दिया ठीक है, दोनों जगे शब्द का अर्थ अलग-अलग निकल रहा है इसी तरह आगे के भी आप दिक्तिस्तान पूरे करेंगे अपनी तरब से कोई शब्द ले सकते हैं ओके सुझाएं, सुन्दर सुन्दर हैं डायटिंग में आप इन दिक्तिस्तानों को भरेंगे और फोटो क्लिक करके मुझे से अंड गरेंगे थैंक यू